हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको NIT Warangal का कट ऑफ बताने वाला हूँ कि NIT Warangal से अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं तो आपको कितना स्कोर्स की ज़रूरत रहेगी। That is minimum और मैक्सिमम स्कोर दोनों के बारे में बताऊंगा आपको कि अगर आपका इतना स्कोर है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ ये अप्रोक्सीमेट स्कोर रहेगा जो कि रिक्वायर्ड है 2022 के लिए एडमिशन के लिए। ठीक है, किसके अंदर? NIT Warangal के अंदर। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको कट ऑफ के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो NIT Warangal का जो कट ऑफ है एमटेक 2021 के अंदर वो इतना गया था, वो जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों ये जो भी डाटा है ये है राउंड फर्स्ट का है मैक्सिमम और मिनिमम डाटा, मतलब कि राउंड फर्स्ट के अंदर जिन भी स्टूडेंट को एक मैक्सिमम स्कोर वाला स्टूडेंट और एक मिनिमम स्कोर वाला स्टूडेंट जिसको रेस्पेक्टिव ब्रांच वहाँ पर अलॉट हुई है उनके डाटा आपके साथ शेयर करता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट कॉलम के अंदर स्पेशलाइजेशंस दी गई है और यहाँ पर general, E W S, S C, S T और ओबीसी कैटेगरी को मेंशन किया गया है। जैसे कि सबसे पहले अगर NIT Warangal के अंदर बात करें जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग किसी को लेना है तो दोस्तों जनरल कैटेगरी के अंदर अगर उसका स्कोर 633 है मैक्सिमम और 580 अगर है तो दोनों बच्चे इनके बीच में जिसका भी स्कोर आ रहा है डेट is 633 से और 580 के बीच में जो भी आ रहा है और जनरल कैटेगरी से, तो वो जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, ये फर्स्ट राउंड का डाटा मैं बता रहा हूँ, ऐसे और भी राउंड्स होते हैं जो आपको मालूम है, मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बताया हूँ कि कितने राउंड्स होते हैं। तो दोस्तों आपका अगर इसके बीच में कोई स्कोर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए देख सकते हैं, बाकी कैटेगरी का भी आप देख सकते हैं। ओबीसी के लिए यही स्कोर दोस्तों 572 से 441 वाले जो स्टूडेंट्स हैं, मतलब इसके बीच में जिन जिन का भी स्कोर था उनको यहाँ पर जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग ब्रांच अलॉट हुई थी। ठीक है, ऐसे फिर ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग को आप देख सकते हैं कि 753 से 612 तक जनरल कैटेगरी के अंदर ये ब्रांच अलॉट हुई है और ओबीसी के लिए 609 से 572 तक ये ब्रांच अलॉट हुई है। जिनका भी स्कोर इसके बीच में है अभी भी गेट 2022 के अंदर वो लोग इस ब्रांच के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर वो चाहते हैं तो। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे आप बाकी ब्रांचेस के लिए भी देख सकते हैं। मैं लास्ट में आपको वेस्ट मैनेजमेंट की भी बता देता हूं कि दोस्तों जनरल कैटेगरी के लिए ये 560 और 507 के बीच में अगर किसी का स्कोर है तो उसको ये ब्रांच आसानी से मिल सकती है। ठीक है, ऐसे ही फर्दर ईडब्ल्यूएस हो गया और ओबीसी के लिए आप देखेंगे तो यही स्कोर 474 से 454 तक पहुंच चुका है। तो मैक्सिमम और मिनिमम जो स्कोर है किसका, that is cut off score round first का, वो मैं आपके साथ डिस्कस किया हूँ। दोस्तों अगर आपका स्कोर इन जो यहाँ पर जो स्कोर मेंशन है इसके आसपास है तो आप उस पर्टिकुलर ब्रांच के लिए ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे राउंड्स होने वाले हैं। उस राउंड के अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको आपकी डिज़ायर्ड जो ब्रांच है जो आप चाहते हैं वो मिल जाए। ऐसे ही आप सारी ब्रांचेस के लिए देख सकते हैं यहाँ पर, और इसकी पीडीएफ के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ पर विजिट करें। और कुछ एनआईटीज़ के वीडियोस भी हम लोग बना चुके हैं, वो भी आप देख सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। Thank you.